हिंडिया जारे की एजुकेशन की सीरीज में स्टुडेंस आज हम धुरूफ स्कीम के बारे में जानेंगे तो बच्चो यह जो धुरूफ स्कीम है यह अक्चली प्रदान मंत्री जी ने आरंब की थी कब आरंब की थी अक्टूबर 2019 में बोधी जी द्वारा यह आरंब की गई स्कीम है और यह जो प्रोग्राम है यह एक इन्नोवेटिव लर्निंग प्रोग्राम है किसके अंडर Ministry of Human Resource Development जो कि आज के समय पर अगस्ट 2020 से यह शिक्षा मंत्राले बन चुका है तो यानि कि यह शिक्षा मंत्राले Ministry of Education के अंडर आती हुई एक स्कीम है और इसके अंडर जो पहले तो identify करना है जो talented children है, gifted children है उनको identify करना है और उनको फिर encourage करना है और पढ़ाई के लिए और यह जो children है उनको किस तरह से identify किया जाएगा जो renowned experts है किसी भी field के उनके द्वारा उनको identify किया जाएगा कि किस बच्चे को कितनी knowledge है किस बच्चे का दिमाग कितना तेज है, जो भी अच्छे पढ़ने वाले बच्चे है उनको identify करना ही स्कीम का main उदेश्य है और यह जो स्कीम है यह actually science और arts area के अंडर है और 60 students every year इसमें चुने जाते हैं नौवी से बारवी कक्षा के लिए और इसका नाम ध्रूव इसलिए रखा गया क्योंकि जैसे ध्रूव महाराज थे एक बहुत सत्युक के समय की जो बात है वो बहुती अच्छे बच्चे थे लेकिन उनके पिता ने उनकी value नहीं समझी फिर वो भगवान के अराधना करते हैं तो उसके बाद भगवान ही उनको वापिस फिर राजा भी बनाते हैं वापिस आते हैं तब सब उनके जो घर वाले हैं सब उनको प्यार करते हैं वो घर चोड़कर चले जाते हैं तपस्या करने के लिए जब वापिस आते हैं फिर सब उनको प्यार से रखते हैं और फिर उन बच्चों को आगे पढ़ाई में प्रेरित करना इसके अंडर इसकीम के अंडर आता है धन्यवाद